हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम कैसे हमारे गूगल क्रोम में अगर हमारा माइक कनेक्ट है फिर भी वो शो नहीं कर रहा है और मतलब उसका आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं और इसको कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे इस वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। हाय, मेरा नाम गणेश है, welcome to my channel India digital Banega, समाधान बस और कुछ नहीं। देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपका माइक कंप्यूटर या लैपटॉप के साथ कनेक्ट है और वो शो नहीं कर रहा है, मतलब वर्क नहीं कर रहा है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको जाना है अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में। और गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है कि आपका जो माइक है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं। क्योंकि क्या होता है, जब भी हम यहाँ पे कुछ अगर टाइप करने जाते हैं तो यहाँ पे मैसेज आता है कि आपका जो माइक है वो microphone blocked करके मैसेज आता है। तो आपको क्या करना है उसके लिए, अगर आपको ऐसा कुछ मैसेज दिखाई देगा तो मैं भी आपको दिखाता हूँ तो मैसेज कैसा होता है। देखो, आप देख सकते हैं कुछ ऐसा मैसेज होता है जहां आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कि आपका microphone जो आपका मतलब माइक रहता है वो ब्लॉक है। तो आप क्या कर सकते हैं कि ये जो ब्लॉक है वो हट जाए। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र में और आपको सबसे पहले जाने के बाद राइट साइड में 3 डॉट है उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में। आप जहाँ जैसे ही जाओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे जो साइट सेटिंग लिखा है उसके ऊपर जाना है और जाने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो परमिशन है microphone का वो उसके ऊपर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद अगर आपका ये डॉट है वो अगर दूसरे इस पर रहेगा तो आपका माइक कनेक्ट होने के बाद भी वर्क नहीं करेगा। देखो, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये वर्क नहीं करेगा। देखो, अभी मैं आपको प्रैक्टिकल भी बताता हूँ। अगर मैं ये इसको यूज़ करता हूँ तो ये देखो अभी वर्क कर रहा है। लेकिन अगर आप इसको डिसेबल करोगे और कुछ सर्च करने का कोशिश करोगे, देखो यहाँ लिखा भी है कि आपका जो माइक है वो कोई थर्ड मतलब ये गूगल भी एक्सेस नहीं कर सकता है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके सिस्टम में या लैपटॉप में सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाके इसको यहाँ पे टिक कर देना है। और आपका जो माइक है, देखो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे आपको बहुत सारा यहाँ पे माइक का ये दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, ये डिफ़ॉल्ट है उसको ऊपर आपको रख देना है और डिफ़ॉल्ट रखने के बाद आपको नीचे आना है। अगर ये करने के बाद भी अगर आपका फ़ोन चालू नहीं होता तो आपको क्या करना है, इसको मिनिमाइज़ करना है। आपको जाना है कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में आप यहाँ से भी जा सकते हो सर्च में से। देखो आप यहाँ जाके जैसे कंट्रोल पैनल टाइप करोगे, देखो आपको यहाँ पे जाके भी कंट्रोल पैनल मिल जाएगा, नहीं तो आप इसमें डायरेक्ट भी टाइप कर सकते हो।
तो देखो आप जैसे इस पर टाइप करोगे आपको कंट्रोल पैनल मिल जाएगा। देखो कंट्रोल पैनल मिलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे हार्डवेयर एंड सेटिंग है, इसके ऑप्शन पे जाना है। इसके ऑप्शन में जाने के बाद आपको जाना है साउंड में, और साउंड में जाने के बाद आप जैसे साउंड में जाओगे तो आपको साउंड का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो इसमें जाके आपको चेक करना है कि आपका जो माइक है वो कनेक्ट है कि नहीं। अगर उसका जो ड्राइवर्स का कुछ इशू है तो आपको क्या करना है, अभी देखो मेरा स्पीकर कनेक्ट है, वैसा भी आपका यहाँ पे जो माइक है वो आपको दिखाई देगा। और दिखाई देने के बाद देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आपको चेक करना है, देखो ये microphone में अभी मैं बोल रहा हूँ तो देखो रिकॉर्ड हो रहा है। तो आपको क्या करना है, आप रिकॉर्डिंग में जैसे ही जाओगे तो आपको दिखाई देगा। लेकिन अगर आपका ये दिखाई नहीं देता तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाके इसको जो ड्राइवर है प्रॉपर्टी में जाके, ये देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। आप जैसे प्रॉपर्टी में जाओगे, प्रॉपर्टी में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे उसके जो ड्राइवर्स है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ ड्राइवर्स कहाँ है इसके। ये देखो आप जैसे ये प्रॉपर्टी पे जाओगे तो ये देखो यहाँ पे ड्राइवर्स है। तो आपको क्या करना है, ये जो ड्राइवर्स है आपको अपडेट करके लेना है। अभी मेरे अपडेट है इसके लिए मेरे को मतलब ये हाईलाइट नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आपके नहीं है तो आपको इसको अपडेट करके लेना है। अपडेट करने के बाद जैसे आप ओके करोगे और यहाँ से ओके करोगे, अगर दूसरा भी एक चांस है कि ये देखो यहाँ पे अगर आपका जो डिवाइस है, अगर यहाँ देखो अभी मेरा इनेबल है, अगर आपका डिजेबल हो तो आपको यहाँ से भी इसको इनेबल कर देना है। आप जैसे इसको इनेबल करोगे तो आपका जो microphone है वो चालू हो जाएगा। तो इस तरह से आप देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस तरह से आप आपका जो microphone है जो आपके कंप्यूटर में कनेक्ट है और फिर भी वर्क नहीं कर रहा है, तो ये कुछ दो सेटिंग करके आप आपका microphone बहुत आसानी से चालू कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।